नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। देखिए दोस्तों, आप सभी को पता है अभी आचार संहिता लगी हुई है, लेकिन फिर भी पांच प्रकार के भर्ती में फॉर्म अप्लाई चल रही है और जो अप्रैल में स्टार्ट होकर के मई 2024 तक फॉर्म अप्लाई हो रही है दोस्तों, ठीक है। और इसमें बता दूं, अगर आप सिर्फ दसवीं पास हैं तब भी अप्लाई कर सकते हैं, बारहवीं पास है तब भी अप्लाई कर सकते हैं, और स्नातक, चाहे आप बीए की हो, बीएससी की हो, बीकॉम की हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, आप ग्रेजुएट डिग्री वाले हो, आप अप्लाई कर सकते हो। और ये सारा का सारा वैकेंसी में ऑल इंडिया के कैंडिडेट फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, इस वैकेंसी में ए टू जेड आप लोगों को बताता हूं कि कैसे फॉर्म भरना है, क्या क्या पोस्ट है, सब कुछ डिटेल। तो इसमें जो पहला विभाग है ना दोस्तों, पहला नंबर का विभाग, ठीक है, पहला विभाग, इसमें अगर हम पोस्ट की बात करें आखिर कितना पोस्ट है, तो ये जो पहला विभाग है इसमें टोटल अगर पोस्ट की बात करें तो 3712 पोस्ट है दोस्तों, 3712 अच्छा खासा पोस्ट है। और योग्यता की बात करें तो इसमें योग्यता आपका ट्वेल्थ पास है ओनली। अगर आप बारहवीं पास है, ओनली पास, मैं परसेंट नहीं बोल रहा हूं, आप पास हो बारहवीं, चाहे आप बी, चाहे आप आर्ट्स से किए हो, चाहे आप कॉमर्स से किए हो, चाहे आप साइंस ग्रुप से किए हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, बारहवीं पास हो आप फॉर्म फिल कर सकते हो। और ये जो विभाग है ना दोस्तों, वो कहां से आई है? वो आई है एसएससी सीएचएसएल, यानी कि जो बारहवीं पास लेती है एग्जाम एसएससी, उसमें। और अगर इस भर्ती में सैलरी की हम बात करें तो 35 से चालीस हजार के आसपास आप लोगों को मिलेगी दोस्तों, एक अच्छा चांस है, ठीक है। अब देखिए इसमें एज क्राइटेरिया की बात करें तो एज आप लोगों का मिनिमम 18 साल है और मैक्सिमम 27 साल है, एज मंगी है। लेकिन अगर आप रिजर्व कैटेगरी जैसे ओबीसी कैंडिडेट है तो तीन साल की छूट मिलेगा, एससी एसटी है तो पांच साल की एज में छूट मिलने वाली है दोस्तों, ठीक है। और इसमें अब हम फी के बारे में बात करते हैं, आखिर कितना फी लिया है। तो बता दूं एसएससी एक अच्छा है दोस्तों नौकरी, क्योंकि इसमें फी उतना हाई नहीं रहता और लेवल भी जो नौकरी का है ना वो बहुत अच्छा रहता है, ठीक है। तो आप सभी को पता होना चाहिए एसएससी में जो फी है ना दोस्तों वो सौ रुपए लेता है जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का, ठीक है। बाकी जितने भी फीमेल कैटेगरी हो गया, एससी एसटी हो गया, पीएच कैंडिडेट हो गया, इन सब का जो फी है ना वो जीरो जीरो रुपए रहता है दोस्तों, ठीक है। ये बात आप लोग जान लीजिए। और देखिए ये वैकेंसी है ना, इसमें अप्लाई का लास्ट डेट, देखिए इसमें ऑलरेडी फॉर्म की अप्लाई तो स्टार्ट हुई है, लेकिन इसका लास्ट डेट कब है, तो आप फॉर्म इसमें कब तक भर सकते हो, सात मई 2024 तक आप इस वैकेंसी में फॉर्म फिल कर सकते हो, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ अगर आप बारहवीं पास हो तब ये वैकेंसी आपके लिए बेस्ट है दोस्तों, ठीक है।
इसके बाद आपका आ जाता है सेकेंड नंबर की वैकेंसी, ठीक है। ये तो एसएससी सीएचएसएल फर्स्ट हो गया। अब जो सेकेंड नंबर की वैकेंसी है ना, अगर हम उसमें बात करते हैं पोस्ट की तो 4208 पोस्ट है दोस्तों, 4208 पोस्ट, ठीक है, अभी के टाइम पे। और योग्यता की बात करते हैं ना तो इसमें आप सिर्फ और सिर्फ 10th पास है ना भाई, चाहे आप मेल कैंडिडेट हो फीमेल कैंडिडेट हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, मेल आप इसमें 10th पास है, आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल है, ठीक है। और देखिए एज क्राइटेरिया के बारे में बता दूं तो इसमें भी 18 से लेकर के 28 साल रखी गई है, लेकिन रिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट है एससी एसटी, तो आप लोगों को बता दूं एससी एसटी को 5 साल, ओबीसी को 3 साल एज में छूट है। और ये जो वैकेंसी है ना दोस्तों आरआरबी की तरफ से, यानी कि रेलवे की तरफ से आरपीएफ की वैकेंसी है, आरपीएफ कांस्टेबल की, ठीक है, आरपीएफ कांस्टेबल की वैकेंसी है। और इसमें आपका अगर हम फी के बारे में बात करते हैं तो यूआर, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी का पांच सौ रुपए फी है, लेकिन जो रिजर्व कैटेगरी है उसमें से ढाई सौ रुपए फी है दोस्तों, ठीक है। अब एक चीज बता दूं, जितने भी कैंडिडेट है ना वो आप फॉर्म फिल करने के टाइम अपना अकाउंट नंबर जरूर डालना, क्योंकि जो फॉर्म का फी है ना दोस्तों वो रिफंड हो जाता है। जैसे अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी, ईडब्ल्यूएस और यूआर कैटेगरी कैंडिडेट है तो आपको चार सौ रुपए रिफंड आएगा, ओबीसी है तब भी चार सौ रुपए आएगा, बाकी एससी एसटी है तो जो ढाई सौ रुपए आपका फीस है वो हंड्रेड परसेंट रिफंड हो जाती है। तो ये बात आप लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है। इसके बाद इस वैकेंसी का अगर हम लास्ट डेट बात करें तो चौदह मई दो हजार चौबीस इस आरपीएफ कांस्टेबल की वैकेंसी का लास्ट डेट है। तो आप सभी सुन लीजिए, अगर आप दसवीं पास है, मेल फीमेल कैंडिडेट है, एज क्राइटेरिया मैच करता है तो आप जरूर फॉर्म फिल कीजिएगा। और इसमें मेडिकल का स्टैंडर्ड आपका बी वन है, ये बात आप लोग सबके सब जान लीजिए, ठीक है। अब इसके बाद तीसरा नंबर का जो भर्ती है दोस्तों, ठीक है, तीसरा नंबर की जो भर्ती है ना वो आई है आपका आरपीएफ एसआई की तरफ से। आरपीएफ एसआई, ये भी आरआरबी रेलवे की ही वैकेंसी है, सब इंस्पेक्टर। अब देखिए एक चीज बता दूं, आरपीएफ एसआई में अगर आप फॉर्म फिल करते हैं और चयन हो जाते हैं तो आपको कांस्टेबल से ज्यादा कई गुना पावर मिलेगा, आपके अंडर में बहुत सारे कांस्टेबल लोग काम करेंगे, ड्यूटी करेंगे। तो ये बात आप लोग जान लीजिए। सैलरी भी बहुत अच्छा खासा है भाई, लगभग फिफ्टी पार, ठीक है। तो ये हो गया आरपीएफ एसआई। और अगर हम इसमें योग्यता की बात करते हैं तो आप अगर कोई सा भी ग्रेजुएशन पास किए हैं, चाहे बीए की हो, बीएससी की हो, बीकॉम की हो, कुछ भी पास किए हो ना, चाहे आप इंजीनियरिंग की हो, आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हो। और इसमें एज क्राइटेरिया आपको बता दूं बीस साल मिनिमम है भाई। और इसमें अट्ठाईस साल आपका, अट्ठाईस साल आपका मैक्सिमम एज है। ये बात आप लोग जान लीजिए जितने भी आरपीएफ की वैकेंसी की तैयारी कर रहे हैं वो सब। और फी के बात करें तो इस वैकेंसी में भी जो आपका फी है ना भाई, वो है पांच सौ रुपया है अदर कैटेगरी के, जैसे कि यूआर हो गया, ईडब्ल्यूएस हो गया और ओबीसी है, और इसमें से चार सौ रुपया आपका रिफंड हो जाएगा, ठीक है। बाकी रिजर्व कैटेगरी का ढाई सौ रुपया फीस है और ये ढाई सौ रुपया हंड्रेड परसेंट रिफंड हो जाती है। तो अकाउंट नंबर एकदम करेक्ट करेक्ट डालना अपना अकाउंट नंबर, ठीक है। अब आ जाता है दोस्तों इसका लास्ट डेट का, तो इस वैकेंसी का भी लास्ट डेट चौदह पांच दो हजार चौबीस है, ठीक है। तो ये तो हो गया तीन वैकेंसी, और तीनों देखिए ये दसवीं पास है, ये बारहवीं पास है और ये आपका ग्रेजुएशन पास है ये वैकेंसी, ठीक है। और तीनों का तीनों टॉप क्लास की वैकेंसी है, तीनों सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है। अब देखिए अगला जो वैकेंसी है ना दोस्तों, ये आप सुन करके थोड़ा शौक रह जाएंगे, ठीक है, ये लेकिन आपके लिए बेस्ट जॉब है। ये मैं बात कर रहा हूं, आपके पास एक और मौका है। चौथा नंबर में जो भर्ती आई है वो, उसमें अगर हम पोस्ट की बात करें तो छब्बीस सौ दस पदों की भर्ती आई हुई है। और इसमें योग्यता अगर आप टेंथ पास है ना, टेंथ पास है, टेंथ प्लस आईटीआई पास है, ठीक है, या फिर आप ग्रेजुएशन पास है, तो देखिए बहुत सारे क्वालिफिकेशन के आधार पे अलग-अलग पोस्ट है। और ये जो वैकेंसी आई है ना, ये बिहार बिजली विभाग के अंतर्गत आई है, ठीक है, बिहार बिजली विभाग यानी कि हो गया दोस्तों बीएसपी एचसीएल, इसके अंतर्गत वैकेंसी आई है, जो एक सुनहरा मौका देती है आप सभी कैंडिडेट के लिए, ठीक है दोस्तों। अब देखिए इस बिहार बिजली विभाग वाली वैकेंसी में बता दूं, अगर आपका एज अट्ठारह से लेकर के सैंतीस साल के बीच है ना, तो आपके लिए बेस्ट वैकेंसी है। और बता दूं ईबीसी बीसी टू जो है ना, उनको दो साल के लिए छूट है, और एससी एसटी पांच साल और फीमेल कैंडिडेट को तीन साल की एज में छूट है दोस्तों रिजर्व का। और इस वैकेंसी में अप्लाई डेट, आखिर इसमें अप्लाई डेट कब से है, तो इस वैकेंसी का अप्लाई डेट आपको मैं बता दूं दोस्तों, अप्लाई डेट आपका लास्ट डेट है भाई तीस चार चौबीस। जरूर इस भर्ती में फॉर्म फिल कर दीजिएगा। अब एक चीज और बता दूं, योग्यता की अगर हम एक बार और बता दे रहा हूं दोस्तों, फी के बारे में, सॉरी फी छूट गया था, तो जैसे जनरल है, ओबीसी है, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट है, इनका पंद्रह सौ रुपए फी है, लेकिन एससी और एसटी कैटेगरी कैंडिडेट के लिए तीन सौ पचहत्तर रुपए फी है भाई, तीन सौ पचहत्तर रुपए। तो ये बात आप लोग जान लीजिए, जरूर इसमें फॉर्म फिल कर दीजिएगा। और ऑल इंडिया के देखिए, हालांकि जो वैकेंसी है बिहार राज्य के है, लेकिन ऑल इंडिया के मेल फीमेल कैंडिडेट इसमें फॉर्म फिल कर सकते हैं। अब आ जाता है दोस्तों आपका हमारा पांचवा नंबर की वैकेंसी। ये भी एक सुनहरा मौका है, ये भी वैकेंसी में हम all India candidate form fill कर सकते हैं। और इसमें अगर हम पोस्ट की बात करें तो 410 पोस्ट पे भर्ती आई हुई है अभी, ठीक है। और वैकेंसी का नाम बता दूं, झारखंड हाई कोर्ट के तरफ से आई है और झारखंड सिविल कोर्ट, देखिए वैकेंसी निकाली है झारखंड हाई कोर्ट, लेकिन आपका जो ज्वाइनिंग पोस्टिंग कहां पे होगा, झारखंड के अंतर्गत सिविल कोर्ट में होने वाली है। तो ये जो वैकेंसी है ना, अगर योग्यता की हम बात करते हैं तो इसमें डिग्री यानी कि स्नातक पास है, चाहे आप कोई सा भी हो, आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हो। और क्लर्क की वैकेंसी है भाई, ठीक है। एज क्राइटेरिया के बारे में बता दूं, 21 से लेकर के 37 साल के बीच है आपका एज, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ BC one, BC to को 2 साल छूट है, एससी एसटी को 5 साल की एज में छूट है दोस्तों। और अगर हम फी की बात करें तो फी इसमें दोस्तों पांच सौ रुपए रखी गई है, लेकिन एससी एसटी के लिए एक सौ पच्चीस रुपए फी है। और देखिए ये हालांकि झारखंड राज्य की वैकेंसी, लेकिन ऑल इंडिया के कैंडिडेट इस वैकेंसी के में फॉर्म फिल कर सकते हैं, तो ये बात आप लोग जरूर जान लीजिएगा। और लास्ट डेट इस वैकेंसी का दोस्तों नौ पांच दो हजार चौबीस है, तो इस तारीख से पहले जरूर फॉर्म फिल कर लीजिएगा। देखिए ये सारा का सारा वैकेंसी दसवीं, बारहवीं और आपका डिग्री यानी कि स्नातक पास वालों के लिए है, तो आपका क्वालिफिकेशन और एज के हिसाब से जरूर फॉर्म फिल कीजिएगा और हो सके तो एक से ज्यादा फॉर्म फिल करने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि आपका ही सिलेक्शन का चांस ज्यादा रहेगा। एक में थोड़ा बहुत गलती हो जाए तो दूसरा में उस गलती को रिकवर कर सको, ठीक है। किसी भी प्रकार का इस वैकेंसी से लेकर आपके मन में अगर सवाल है तो जरूर कमेंट कीजिएगा दोस्तों। और इस वैकेंसी का पूरा वीडियो मैं अपने चैनल में ऑलरेडी बता दिया हूँ, फॉर्म कैसे फिल करना है ये भी बता दिया हूँ दोस्तों, तो चैनल में जा करके भी एक बार चेक कर लीजिएगा, पर्सनल वीडियो मिल जाएगा इन सभी वैकेंसी का, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही। किसी भी प्रकार का सवाल है तो कमेंट कर दीजिएगा और हो सके मुझे मेल करके ज्यादा पूछ लीजिएगा। मेल मेरा अबाउट सेक्शन में है, वहां से जाकर के आप देख लीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई गवर्नमेंट जॉब, नई सरकारी नौकरी का अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।